Good morning students of class tenth. तो जो सफ़र हम लोगों ने आउटकम्स ऑफ democracy का शुरू किया था वह आज ख़त्म होने वाला है एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम democracy के साथ। आपने democracy के आउटकम्स के डिफरेंट डायमेंशंस को भी देखा, जिसमें आपने ये देखा कि कैसे ये जो democracy है वह रिस्पॉन्सिव फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, लेजिटिमेट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, कैसे ये सोशल डाइवर्सिटी को कम करता है, बहुत सारे ऑप्शंस को प्रोवाइड करता है। इकोनॉमिक ग्रोथ के मामले में आपने देखा कि democracy के क्या पोजीशन है। उसके अलावा आपने ये देखा कि समाज में फैली हुई जो विभिन्नताएँ हैं उसके जो डिस्प्यूट्स हैं उनको यह कैसे कम कर सकता है, कैसे बेटर ऑप्शंस देता है। तो उसी क्रम में आज हम लोग इस लास्ट कड़ी को देखेंगे और ये आपके एग्ज़ाम में भी आने वाला है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट होने वाला है कि what are the expectations from democracy. Democracy से क्या-क्या एक्सपेक्टेशन, हम क्या अपेक्षाएँ रख सकते हैं, क्या हमारी आशाएँ हैं, ये सारी चीज़ें तो हमने पिछले वीडियो में भी देखा। यह एक तरह से समरी होने वाला है। Expectations from democracy also function as a criteria for judging and democratic country. यानी जो हम एक्सपेक्टेशन democracy से रखते हैं ना, वो भी एक तरह से कार्य करता है डेमोक्रेटिक कंट्री के, मतलब कि जो आउटकम्स होते हैं, क्राइटेरिया होते हैं, उसको जज करने में, है ना, कि हमारे जो एक्सपेक्टेशंस होते हैं वो उस एक्सपेक्टेशन के आधार पर ही हम समझ सकते हैं कि democracy क्या है और democracy से हम क्या-क्या अपेक्षाएँ रख रहे हैं। The distinctive feature in democracy is the examination never gets over. हालांकि ये बात भी बिल्कुल सही है कि जो democracy है ना, उसके ये टेस्ट या जो एग्जामिनेशंस जिसको हम कह सकते हैं, ये कभी ओवर होने वाला नहीं है, ये कभी समाप्त होने वाला नहीं है, है ना। As democracy passes one test, ज्यों ही democracy एक टेस्ट पास करता है, it produces another test, तब तक दूसरा क्या हो जाता है, पैदा हो जाता है। तो ये अच्छी बात है ना कि मान लीजिए लोग जागरूक होंगे, उनके एक्सपेक्टेशंस बढ़ेंगे, तो हमारे लीडर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बढ़ेगी, फिर हमारे democracy के और डायमेंशंस भी बढ़ेंगे और democracy की जड़ें गहरी होती जाएंगी। Democracy इस, अ, लोगों के मन में घर करता चला जाएगा कि हम democracy से क्या-क्या अपेक्षाएं रख सकते हैं। मान लो जिस चीज़ के बारे में हम ज़्यादा सोचेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा उसके बारे में क्वेश्चनिंग करेंगे, तब तो हमारे लीडर्स और रिस्पॉन्सिबल होंगे ना, तब तो हमारी democracy जो है हर किसी के मन में बैठ जाएगी, फिर ये democracy से अपेक्षाएं बढ़ती चली जाएंगी। तो ये अच्छी बात है, जैसे ही democracy एक टेस्ट को पास करता है, दूसरा टेस्ट अपने आप प्रोड्यूस हो जाता है, है ना। As people get some benefits of democracy, ज्यों ही लोगों को democracy से कुछ बेनिफिट मिलना शुरू होता है, उनको लगता है कि democracy is the better form of government, they ask for more and want make democracy even better.
तो फिर वो Democracy से और ज़्यादा कुछ पूछना शुरू कर देते हैं, मांगना शुरू कर देते हैं, और वो चाहते हैं कि Democracy और ज़्यादा क्या हो, बेहतर हो। मैंने कहा ना कि it is better form of government. तो Democracy से लोगों की अपेक्षाएँ बढ़ेंगी तो Democracy एक तरह से लोगों के मन में जड़ गहरी करती चली जाएगी, है ना। So a public expression of dissatisfaction with democracy shows the success of that democracy, democratic project. अगर किसी प्रोजेक्ट को लेके लोगों के मन में असंतुष्टि है या संतुष्ट नहीं है तो कहीं ना कहीं ये सक्सेस को ही दिखाता है, क्योंकि डेमोक्रेट, डेमोक्रेटिक जो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, जो प्रोजेक्ट है, वो लोगों के मन में इसका मतलब चल रहा है कि हम Democracy से क्या चाहते हैं, Democracy को हमारे लिए क्या-क्या करना चाहिए। लेकिन अगर वो पूरा नहीं हुआ, हम डिससेटिस्फाइड हैं, तो कहीं ना कहीं हमारे अंदर इस बात को है कि Democracy में होना चाहिए था, लेकिन ये नहीं हुआ, तो अगली गवर्नमेंट करेगी। तो Democracy जो है ये एक तरह से क्या है, इसके लिए सक्सेस है। ये जो हमारे लीडर्स हैं उनको निरंकुश होने से, ऑटोनोमस होने से क्या कर देता है, बचा देता है, है ना students. So it transfers people from the status of a subject into that of a citizen. और यही वो चीज़ है कि हम एक सिर्फ सब्जेक्ट मात्र न रह करके हम वहाँ के क्या बन जाते हैं, सिटीजन बन जाते हैं, सिटीजनशिप को अप्लाई करते हैं। तो इस तरह ये जो एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम Democracy हैं ये कहीं ना कहीं हमारे Democracy की सफलता को ही दिखाता है, डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को और बेहतर बनाने का काम करता है। सो आप लोगों ने इस वीडियो में ये देखा कि एक्सपेक्टेशंस ऑफ Democracy क्या हैं, और मुझे पूरी तरह से आशा है और मेरे, मेरा एक्सपेक्टेशंस आप लोगों से ये है कि definitely you have understood this chapter very well. Videos of each and every topic is available and I have sent you also. Whenever you require any kind of point, you can search for the videos and you can see it, watch it very frequently. Understood, students? And every po-, every topic has some points that is going to be beneficial for your examination. Okay, thank you very much.